नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। वर्ल्ड न्यूज, अंतर्राष्ट्रीय खबरें, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति एक दूसरे से किस तरह से जुड़ी हुई हैं कि एक देश में आई तबाही दूसरे देश को प्रभावित करती है। दो देश के नेता जब मिलते हैं तो इसका असर पूरी दुनिया में पड़ता है। आज आपके साथ मिलकर हम चर्चा करेंगे तीन अहम खबरों पे। आज हमारा फोकस होगा भारत के पड़ोसी देशों पर, और वह भी तब जब भारत में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हसीना शेख आई हुई हैं, कई नए डील्स पर साइन हो रहे हैं। लेकिन चर्चा सबसे पहले हम करेंगे श्रीलंका की। श्रीलंका में जिस तरह से हमने देखा आपके साथ मिलकर बनाई रखी पैनी नजर कि श्रीलंका में जो आंदोलन चला था गोटाबाया राजपक्षे के मिसमैनेजमेंट के खिलाफ, क्रूएल शासन के खिलाफ, उसमें गोटाबाया किस तरह से भागे, दो महीना देश छोड़कर बाहर रहे, वह वापस आए हैं, आईएमएफ ने लोन दिया है, क्या असर होगा? पहली खबर यह। दूसरा, पड़ोसी देश पाकिस्तान, जो पिछले कुछ समय से भीषण आपदा को झेल रहा है, भीषण बाढ़ है, तकरीबन एक तिहाई पाकिस्तान बाढ़ से तबाह है, लाखों की संख्या में लोग प्रभावित हुए हैं। आखिर इसका क्या असर पड़ेगा पाकिस्तान की राजनीति में, क्योंकि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान में जिस तरह से इमरान खान एक चैलेंज के तौर पर उभरे हैं, जिस तरह से राजनीति करवट ले रही है, उसमें ये जो भीषण आपदा है वह क्या गुल खिलाएगी। दूसरी खबर यह। और तीसरी खबर गोर्बाचेव के बारे में, पूर्व सोवियत संघ के पूर्व राष्ट्रपति जिन्होंने द्वार खोले थे सोवियत संघ के, ऐसे द्वार खोले जिससे सोवियत संघ का विघटन हुआ। जब उनका निधन होता है तब किस तरह से रूसी जनता देखती है अपने इस नेता को। इन तमाम अहम सवालों पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। जिस तरह से हमने देखा कि गोटाबाया के खिलाफ एक संघर्ष चला, दो महीने वो बाहर रहे, दोबारा वह वापस आए हैं। आखिर उनकी जो वापसी है और जिस तरह से उन्हें रिसीव करने के लिए, उनका स्वागत करने के लिए एयरपोर्ट पे, श्रीलंका के एयरपोर्ट पे बड़ी संख्या में अभी जो नई कैबिनेट बनी है उसके मंत्रीगण मौजूद थे, तो ये क्या संकेत दे रहा है?
देखिए, गोटाबाया की पब्लिक जो क्रेडिबिलिटी है वो तो एक हिसाब से खत्म है। चाहे उसके लिए लोग जाएं, जो मंत्रीगण है वो जाएं ना जाएं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसको फिर पुनर्स्थापना करना इस किसी भी पार्टी के लिए, उनके खुद की पार्टी के लिए लगता बहुत मुश्किल होगा अगर उनको चुनाव फेस करना है तो। उन्होंने विक्रम सिंह के जो प्राइम मिनिस्टर बनाया, बाद में वो प्रेसिडेंट बने गोटाबाया का हटाने के बाद, भागने के बाद, तो तभी से साफ था कि ये गोटाबाया के आदेश पे तो नहीं, कम से कम उनके निर्देश पे चलेंगे।
भागने के बाद।
और उसको एक हिसाब से गोटाबाया की पार्टी की समर्थन के बिना वो प्रे, ये प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट नहीं बन सकते थे। वो तो साफ था, क्योंकि उनका एक छवि है आम जनता के बीच में। पहले वो आ, काफ़ी इम्पोर्टेंट व्यक्ति रहे हैं, हालांकि उनकी पार्टी की पिछले इलेक्शन में कोई निशाना नहीं रहा, तो <clears throat> तो फिर भी उसकी वो क्रेडिबिलिटी थी कि क्राइसिस में है, अब एक तो फिगर चाहिए जिसमें वो एक कॉमन यूनिटी बन पाए।
खास, हाँ, कुछ भी नहीं।
गोटाबाया की पार्टी की मेजॉरिटी है पार्लियामेंट में, तो उसकी सहमति भी चाहिए। तो एक हिसाब से कॉम्प्रोमाइज के तौर पे वो आए थे। और आम जनता का जो आक्रोश था गोटाबाया के ऊपर, कितने दिन तक इस तरह के आप उनके पैलेस कब्जा करके रखेंगे और सरकारी बिल्डिंग कब्जा करके रखेंगे, तो वो एक ना एक वक्त पे तो एक इस एक नॉर्मलसी की ओर आना ही था।
हम्म हम्म।
और जिस तरह से श्रीलंका के इकोनॉमी की क्राइसिस थी, उसके लिए सरकार चाहिए जो आईएमएफ से नेगोशिएट कर सकता है।
और हमें दिखाई भी दिया कि आईएमएफ ने 2.9 बिलियन डॉलर का लोन जो है मंजूर कर दिया।
उनको पहले से ही था कि हमें क्रेडिबल सरकार चाहिए, नहीं इसके बिना तो हम लोन नहीं दे पाएंगे। और बिना लोन के ना तेल आ सकता है, ना फर्टिलाइजर आ सकता है, ना खाद्य आ सकता है। तो जो चीज़ें एक इकोनॉमी को चलने के लिए चाहिए वो नहीं आ सकता। न्यूनतम चीज़ें कम से कम आईएमएफ लोन के बाद तो शुरू हो पाएगा। बड़ा जो इनका इशू है कैसे इस बैंक्रप्सी से निकला जाए, वो अलग बात है, उसकी चर्चा आज नहीं कर पाएंगे, अलग एक दिन उसमें चर्चा करनी चाहिए। पर गोटाबाया का आने का मतलब नहीं कि गोटाबाया की क्रेडिबिलिटी बरकरार है, गोटाबाया सामने से सरकार चला पाएंगे, पीछे से अपना बचाव कर ले, अपने पार्टी का बचाव कर ले, ये शायद संभव हो सकता है। मुझे नहीं लगता चुनाव में इस गोटाबाया की पार्टी फिर वापस आ पाएगी, क्योंकि लोगों के आक्रोश, लोगों की जो गुस्सा है वो अभी भी बरकरार है।
लेकिन एक तो लग रहा था कि वो इंतजार कर रहे थे कि गुस्सा शांत हो जाए और उसके बाद उनकी वापसी हो जाए, तो क्लियर पैसेज जाने का दिया और क्लियर पैसेज उनको आने को दिया, इसलिए आशंकाएं काफी तगड़ी हैं श्रीलंका की राजनीति को देखते हुए।
आने देखनी पड़ेगी क्या होता है। भविष्यवाणी तो करना संभव नहीं है इस तरह से, क्योंकि इंसान के ऊपर भविष्यवाणी नहीं कर सकते, पॉलिटिकल लार्जर सोशल फोर्सेस पे कर सकते।
जी।
ये बात है कि गोटाबाया अगर वापस आने की कोशिश करेंगे परोक्ष रूप में या छुप छुपे हुए रूप में जो भी करे तो उस पर आक्रोश लोगों के होगा। सड़क पे कब आएंगे नहीं आएंगे देखना पड़ेगा। नोटिस तो जनता ने दे चुकी है कि आप हमारी निगरानी में हो, अगर आप कुछ गलत करोगे तो हम फिर आएंगे।
फिर आएंगे।
तो ये जो चेतावनी है, ये चेतावनी सब राजनीतिक पार्टीज की और उनकी लीडर्स को मिल चुकी है।
जी,
इसीलिए मुझे नहीं लगता कि इतनी बड़ी बेवकूफ़ी वो करेंगे। गोटाबाया या राजपक्षे की जो फैमिली है उसको पुनर्स्थापना करेंगे बहुत जल्दी, ये संभावना नहीं है। हाँ, एक दो तीन साल बाद क्या होता है वो वो बताया नहीं जा सकता।
वो बताया नहीं जा सकता वैसे। जी
अगले छह महीना एक साल में तो श्रीलंका की एक रिलेटिव पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जिसमें सब फोर्सेस को साथ लेके अगर नहीं चलेंगे तो वो नहीं कायम हो पाएगा। इसकी जरूरत है। विक्रम सिंघे क्या ये कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, गोटाबाया क्या करेंगे पीछे से, देखने की बात है।
जी। आ, अब हम चलेंगे अपने दूसरे पड़ोसी मुल्क आ, पाकिस्तान की तरफ। बड़ी भीषण तबाही के मंजर दिखाई दे रहे हैं वहां पर। तकरीबन पाकिस्तान का एक तिहाई हिस्सा, वन थर्ड हिस्सा भीषण बाढ़ और आपदा से घिरा हुआ है। हजारों की संख्या में लोग तबाह हैं, जाने जा रही हैं। ये जो नक्शा आ, हमारे हाथ में है और जो दर्शक देख रहे हैं स्क्रीन पर, उससे लग रहा है कि विभीषिका कितनी आ, गहरी है। तो ये जो पूरा का पूरा दृश्य हमारे पड़ोसी देश में दिखाई दे रहा है, आ, इसके अलग-अलग ढंग से लोग व्याख्या भी कर रहे हैं, मदद की भी मांग है। तो जो पड़ोसी देश इतने गहरे संकट में फंसा हुआ है और बहुत लोग बता रहे हैं अभूतपूर्व है, 10-15 साल पहले इस तरह की आपदा आई थी, उससे भी भीषण दिखाई दे रहा है। तो इसकी क्या आपको लगता है कि किस तरह से ये जो आपदा फैली है, पानी बहुत जगहों पे अभी भी उसी रूप में बरकरार है, क्या वजहें लगती हैं और क्या दिखाई देता है? लंबा समय हो गया पाकिस्तान को इस तबाही में डूबे हुए।
देखिए, एक तो है कि इमीडिएट क्या हुआ है वो हमें देखने की जरूरत है कि बहुत भारी पैमाने पे कुछ चंद घंटों में बारिश हुई है।
जी।
दो तीन दिन की बारिश की जो बहुत लगातार और भारी बारिश की वजह से जो फ्लड वाटर्स वहां पे नदी के जरिए जाते हैं, वो बाढ़ के रूप में आसपास पूरे इलाके को उसने डुबो दिया।
जी। जी, जैसे सिंध के बारे में है कि वहां 1288 मिलीमीटर बारिश अगस्त में हुई, जबकि होती रही है सिर्फ 46 मिलीमीटर। तो मतलब आ, जी जी।
बीस गुना बीस गुना ज्यादा हुआ। तो ये जो है 20-25 गुना ज्यादा बारिश कुछ घंटों में हुआ है। ये ऐसा नहीं है कि पूरे साल की बारिश जो है कुछ घंटों में हुआ है, और वो भी कुछ जगहों पे जो नॉर्मल बारिश है उसके कई गुना ज्यादा हुआ है। तो दो चीज इसमें है कि एक बात है कि बारिश अगर साल भर में होता है या तीन महीने में होता है, दो महीने में होता है, तो बाढ़ इस तरह से नहीं बनता। जब एकाएक बहुत सा एकाएक इस तरह से बारिश होती है तो बाढ़ के रूप में बनता है, क्योंकि पूरी पानी को निकलना है समुंदर तक। और अनफॉर्चुनेटली जो हम करते हैं, जो लोग जब बसते हैं वो करते हैं, नदी के किनारे हम अपना मकान बनाते हैं, उसको हम सीमेंट कर देते हैं, उसकी पानी को हम इरिगेशन में खेत पे ले जाते हैं, तो नॉर्मल जो रिवर चैनल्स है उसको हम काफ़ी नैरो कर देते हैं। इसीलिए वो जब बाढ़ आती है तो पूरा फ्लड के तौर पे भारी पैमाने में एक साथ पानी निकलने के,
हम्म। पूरे तट तट का इलाका कम कर देते हैं और वो फैलाव हो जाता है बाढ़ के समय।
तो ये जो है उसका फ्लड चैनल जिसे कहते हैं उस पर बसती हो जाती है, तो फ्लड चैनल जो फ्लड वाटर्स के लिए होती है वो नहीं रहता। तो इसका वजह ये है कि तब पानी जाए कहाँ, तो पूरा तट के जो एम्बैंकमेंट्स वगैरह होता है उसको तोड़ के पूरा लो लाइंग एरिया जो है उसको वो कवर कर देता है। एक तो ये है। तो खास बात यह है कि इस पे बहुत कम वक्त पे इतनी बारिश हुई है, इतनी बारिश हुई है।
फ्लैश फ्लड्स जो हैं। जी।
तो ये क्यों हुई है? उसमें तीन साल की जो लाल नीना कहते हैं, एल नीनो नहीं, ला नीना एक है, तो तीन साल से लगातार चल रहा है, जो नॉर्मली तीन से सात साल के बीच एक एक बार होता है। तो ये तीन लगातार तीन साल आ रहा है, तो जिसपे कहते हैं कि एबनॉर्मल वेदर इवेंट्स जो है, एबनॉर्मल वेदर इवेंट्स शुरू हो रहा, उससे साथ जुड़ा हुआ है। और ये क्लाइमेट चेंज का एक लार्जर क्लाइमेट चेंज का एक निशान है। हम अगर पूरे पेड़ को क्लियर कर देते हैं, फॉरेस्ट को क्लियर करते हैं, जंगल काट देते हैं, एग्रीकल्चर को बदल देते हैं, तो उसमें क्या होता है कि ज़मीन की और पानी सोख करने की उसकी एक क्षमता होती है, वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है।
जंगल काट देते हैं,
तब जो है इसकी बाढ़ की असर काफ़ी ज़्यादा होता है। तो वहाँ पर फॉरेस्ट क्लियरिंग जो है ये भी काफ़ी पैमाने पे हुआ है, हमारे यहाँ भी हो रहा है। तो इसीलिए हम बार बार जो लोग कह रहे कहते हैं कि हमारा फॉरेस्ट कवर को बरकरार रखना या बढ़ाने की ज़रूरत है। सब कुछ काट के साफ करके अगर आप एग्रीकल्चर करोगे तो वो एग्रीकल्चर भी बहुत दिन चलेगा नहीं, क्योंकि पानी की बाढ़ से आपका फर्टाइल सॉइल भी बह जाएगा।
सारा का सारा। कि आईएमएफ ने भी लोन दिया है, एक मदद दी है 1.17 बिलियन डॉलर का पाकिस्तान को इस गहरी आपदा से झेलने के लिए, या संभवतः उसकी रिक्वायरमेंट, हाँ उसकी रिक्वायरमेंट काफी।
पहले की ये बातचीत पहले से चल रही थी, ये इस बाढ़ के साथ इतना संबंध नहीं रखता है, पहले से चल रही थी। पर बाढ़ में इनका करीब 10 बिलियन डॉलर की ज़रूरत होगी। वो कितना खुद करेंगे, कितना बाहर से मदद आ सकता है, कितना वो ऋण लेंगे, लोन कितना लेंगे, ये सब देखने की बात है।
संक्षेप में मैं आपसे जानना चाहूंगी कि अभी दुनिया भर में चर्चा है सोवियत संघ के जो भूतपूर्व सोवियत संघ था, उसके जो भूतपूर्व राष्ट्रपति थे गोर्बाचेव, जिनका निधन हुआ अभी। और यहाँ पे इनका जिक्र करना इसलिए मुझे ज़रूरी लगता है क्योंकि गोर्बाचेव को हम किस तरह से देखते हैं ये एक बात है, रूसी जनता गोर्बाचेव को कैसे देखती है, क्योंकि सोवियत संघ का जो विघटन हुआ, उसका जो द्वार खोला विघटन का, उसमें इंटर कौन किया वो अलग बात है, लेकिन द्वार खोलना जो विघटन का है उसमें गोर्बाचेव की एक बहुत अहम भूमिका रही है। आप बताइए कि रूसी जनता के लिए गोर्बाचेव के मायने क्या हैं?
देखिए, गोर्बाचोव जब आए थे वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी आए थे। आप जानते हैं कम्युनिस्ट पार्टी में जनरल सेक्रेटरी की अहमियत क्या होता है, और वो सोवियत संघ के प्रेसिडेंट बने और उन्होंने जो दो स्लोगन दिए थे, पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट, कि हम खोल देंगे ट्रांसपेरेंसी और पेरेस्ट्रोइका हम रिफॉर्म करेंगे इकोनॉमी को।
ग्लास।
तो रिफॉर्म और इकोनॉमी और राजनीतिक जो दोनों तरफ से रिफॉर्म करना चाहते थे, तो उस पर एक तो जो शक्तियां इससे निकल के आई जिन्होंने रूस, खास तौर से रूस को कब्जा किया, येल्सिन जो उस वक्त रूस के प्रेसिडेंट बने थे, और उन्होंने और चार प्रेसिडेंट, तीन प्रेसिडेंट से मिलके रिपब्लिक्स के, उन्होंने कहा हम जो है शोषित हो रहे हैं, इतने सारे Soviet Union के रिपब्लिक्स जो हैं वो हमें शोषण कर रहे हैं, तो इनसे हम अलग हो जाए तो सोवियत संघ को तोड़ देना चाहिए।
जी।
ये रूस के हित में नहीं है, यूक्रेन के हित में नहीं है, बेलारूस के हित में नहीं है। अब मेरे ख्याल से और एक रिपब्लिक को उन्होंने साथ किया था।
जी।
तो ये जो उन्होंने किया था उससे सोवियत संघ का विघटन हुआ, सवाल ये है कि इसके बाद क्या हुआ।
विघटन हुआ, डिवाइड हो गया,
गोर्बाचोव इसका पक्ष में नहीं थे उस वक्त। गोर्बाचोव तभी भी येल्सिन के इस इस कदम के साथ नहीं थे, पर आपने जो कहा सही है, दरवाजा उन्होंने खोला था, येल्सिन जो है उस दरवाजे से घुसे और उसके बाद जो हुआ कि उन्होंने येल्सिन खास तौर से अमेरिका के साथ मिलके पहले तो पार्लियामेंट का ख़त्म किया।
घुसे और
आपको मालूम होगा 93 में पार्लियामेंट की बमबारी की उन्होंने, आर्टिलरी से वहाँ करे और पार्लियामेंट के लोगों का कुछ लोग मरे भी उसमें जो चुन के आए थे।
जी। हम्म।
तो उन्होंने अपना ये तो किया, इसके बाद presidential form of government declare करके पूरी पावर अपने हाथ में ले ली। और उसके बाद 96 में जो चुनाव हुआ रूस का, उस चुनाव में गोर्बाचोव भी कैंडिडेट थे, उनको एक परसेंट से कम वोट मिला था।
खड़े हुए थे।
येल्सिन जीते थे या नहीं इस पर प्रश्न चिन्ह है आ, काफी है, पर उसका जो सेकंड था वो जुगानोव था, जो कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ Russia बना के उस वक्त उसके खिलाफ लड़ा था और उसको वोट करीब करीब येल्सिन जितना ही मिला था।
हम्म, क्योंकि उस चुनाव को लेकर काफी
कुछ लोग का कहना है कि येल्सिन ने चुनाव चोरी किया था और इसमें कोई दो राय नहीं है, वो चुनाव अमेरिका का पूरी सहायता से की गई।
सपोर्ट था। हम्म।
टाइम मैगजीन की पूरी एक तस्वीर है, उसमें कवर है कि Yankees to the front again. Yankees ने येल्सिन को जिताया, अमेरिका ने येल्सिन को जिताया। टाइम मैगजीन की कवर है, सोच लीजिए। तो किस कैसे उसको येल्सिन की इलेक्शन उन्होंने कंट्रोल किया था, पूरी उसकी विवरण इसके अंदर है। तो सवाल है कि रूस की जनता कैसे देखती है उसको अगर देखें तो पहला तो है कि प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में उसको एक परसेंट से कम वोट मिला था। और रूस की जनता की जो समझ है, ख़ास तौर से उस वक्त उस 10-15 साल से जो गुजरा है कि पूरी इकोनॉमी कोलैप्स कर गया, पूरी जी Russia की जो वेल्थ थी कुछ चंद लोगों ने उसको केंद्रीकरण कर ली बड़े पैमाने पे, पूरी अर्थनीति बैठ गई, लोगों की जो बचत थी वो ख़त्म हो गया, इकोनॉमी रूबल का पैसा इतना गिरा कि जो पेंशन से वो अब काम नहीं चला सकते। सबसे बड़ी बात जो सबसे दुखद घटना है कि रूस की आयु लोगों की वो कम होने लगा।
कम हो गई।
तो ये जो घटनाएं हुई उससे रूस का जनता का ये है कि येल्सिन को चोर समझते थे और गोर्बाचेव को वो अगर अच्छा शब्द इस्तेमाल करें तो बेवकूफ़ समझते थे कि उन्होंने ये येल्सिन के लिए रास्ता सिर्फ खोल दिया, सिर्फ येल्सिन नहीं पूरे चोरों के लिए रास्ता खोल दिया।
हम्म। रास्ता खोल दिया
अगर सोवियत संघ के बारे में आप आम जनता को पूछेंगे, अफ्रीका में हो, एशिया में है, एशिया सोवियत संघ और रूस को आम जनता एक ही समझती है आज भी इन जगहों पे।
रूस के बारे में। हम्म।
मैप तो देखते नहीं है ना हम, अगर मैप देखेंगे तो देखेंगे सोवियत संघ और रूस अलग है, पर रूस उस सोवियत संघ का भी एक बहुत बड़ा हिस्सा है और वो इतना एशिया में भी है जितना वो यूरोप में है।
हिस्सा था।
और यूरोप का रूस को देखेंगे उतना वेस्ट यूरोप वेस्टर्न यूरोप का बराबर है।
जी।
सेंट्रल ईस्टर्न यूरोप को छोड़ दे तो वेस्टर्न यूरोप से कम नहीं, उतना ही है। तो एक बहुत बड़ा मुल्क है, बड़ा देश है। तो अगर दुनिया के तौर पे देखेंगे तो सोवियत संघ कॉलोनियलिज्म के खिलाफ जो संघर्ष हुआ था दुनिया में, चाहे वो हमारे यहाँ हो, वियतनाम में हो, चाहे चीन में हो, चाहे अफ्रीका में हो, चाहे अरब देशों में, सब जगह पे सोवियत संघ के प्रति एक बहुत बड़ा, बहुत इज्जत है इस बात बारे में कि हमारा कॉलोनियलिज्म के खिलाफ संघर्ष में हमारा साथ, आज़ादी की लड़ाई में, वह चीज़ हमें भूलना नहीं चाहिए।
जी।
वेस्ट में सोवियत संघ था दुश्मन, क्योंकि उसको लगता था ये टक्कर दे रहा है और जो दुनिया को वो कंट्रोल करना चाहते थे, जो आज जी सेवन कहते हैं ना, रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर, तभी भी यही कहते थे, ठीक है ना।
वो टक्कर दे रहा है। हम्म।
रूल बेस्ड इंटरनेशनल इंटरनेशनल ऑर्डर में अफ्रीका और एशिया गुलाम हो, ये उनका रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर था। और मोनरो डॉक्ट्रिन चलती थी लैटिन अमेरिका में, अमेरिका की कब्जा वहां रहेगा।
जी।
तो ये चीज़ें ख़त्म होने में एक दुनिया की एक इज्जत है था सोवियत संघ के प्रति, जो आज भी वो रूस को अलग नजरिए से देखता है। इसीलिए जब सैंक्शंस लगाए यूक्रेन को लेकर, आप देखे होंगे, मैप देख लीजिए, मैप देख दिखाता है कि यूरोप एक तरफ है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कनाडा एक तरफ है और सब दुनिया दूसरी तरफ है। वो सैंक्शंस पे हिस्सा शिरकत नहीं कर रहे हैं।
जी।
तो यही है कि रूस की वो जो क्रांतिकारी जो इतिहास रहा है, अक्टूबर क्रांति से लेकर उसकी कॉलोनियलिज्म के खिलाफ की टक्कर, वो गोर्बाचेव की भाषण में, गोर्बाचेव के बात में कभी भी नहीं आया।
हम्म हम्म।
उसका सिर्फ दृष्टि जो है, उसका निगाह सिर्फ यूरोप और वेस्ट पे था।
वेस्ट पे था कि लिबरल, हाँ।
वेस्ट में हाँ।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि कोई भी राजनेता अपने देश को विकास की ओर ले जाता है, विध्वंस की ओर ले जाता है, उसी क्रम में उसका मूल्यांकन होता है। और उससे भी बड़ी बात कि हम अपने पड़ोसी देश के दर्द को किस तरह से महसूस करते हैं, उसके संकट के साथ खड़े होते हैं या नहीं खड़े होते हैं, ये तमाम जरूरी सवाल हम आपके साथ साझा करते रहेंगे। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।